नमस्कार दोस्तों GDS conduct and engagement rule का रूल नंबर एट हम आज देखने वाले हैं, जो कि है टर्मिनेशन ऑफ एंगेजमेंट। खासकर जिनका अभी तीन साल नहीं हुआ है, उनके लिए जानना थोड़ा ज़रूरी हो जाता है दोस्तों। अगर किसी भी GDS का तीन साल कंप्लीट नहीं हुआ है ड्यूटी तो उनको किसी भी वक्त टर्मिनेट किया जा सकता है। टर्मिनेट का मतलब है किसी भी वक्त उनको डिसमिस किया जा सकता है, उनके पद से उनको हटाया जा सकता है इन तीन साल के दरमियान। फ़र्स्ट पॉइंट में आप देखिए, engagement of a sevak who has not already rendered more than three years continuous engagement from the date of his her engagement shall be liable to be terminated at any time. वही मैं बता रहा था आपसे कि तीन साल अगर आपका नहीं हुआ है किसी भी GDS का, तो उनको किसी भी वक्त हटाया जा सकता है। हालांकि किस सिचुएशन में हटाया जाएगा, क्या गलती की होगी तो हटाया जाएगा, ये यहाँ पर मेंशन नहीं है, लेकिन किसी भी वक्त नोटिस आ सकता है कि आप, और नोटिस आने के बाद आपको एक महीने के अंदर अपना पद त्याग करना होगा। सेकंड पॉइंट में आप देखिए, the period of such notice shall be one month, मतलब जब भी नोटिस आए तो उसके एक महीने के भीतर आपको वहाँ से हटना पड़ेगा। यहाँ देखिए उसके बाद क्या दिया है, provided that the engagement of any such sevak may be terminated forthwith and on such termination the sevak shall entitled to claim a sum equivalent to the amount of basic time related continuity allowance plus dearness allowance. तो जो एक महीने का जो टाइम होगा ना, तो उस एक महीने का आप क्लेम कर सकते हो, जो टीआरसीए आपको मिल रहा था उस एक महीने के पहले तक, उसी रेट से आपको एक महीने का टीआरसीए मिलेगा। और वो देखिए मनी ऑर्डर से मिलेगा आपको, वो अकाउंट में नहीं आएगा, जैसे सैलरी आता है अकाउंट में उस टाइप का नहीं आएगा, आपको उसके लिए क्लेम करना होगा। जो ये वन मंथ का पीरियड है जो आपको दिया जा रहा है छोड़ने के लिए, जो आपका पोस्ट है उसको छोड़ने के लिए वन मंथ आपको दिया जा रहा है नोटिस इशू होने के बाद, उस एक महीने का क्लेम आप कर सकते हैं टीआरसीए जो आपको मिल रहा था, और वो टीआरसीए आपको मनी ऑर्डर के थ्रू मिलेगा और तुरंत आपको छोड़ना होगा दोस्तों। देखिए यहाँ पर वही लिखा है, provided that the engagement of any such sevak may be terminated forthwith. Forthwith का मतलब होता है इमीडिएट। इमीडिएट आपको पोस्ट आपका छोड़ना पड़ेगा और उसके बाद एक महीने का टीआरसीए आप क्लेम कर सकते हैं और मनी ऑर्डर के थ्रू आपको जो टीआरसीए आपका बन रहा था एक महीने से पहले तक, उसी रेट से आपको मनी ऑर्डर के through TRCA plus DA plus जो भी अलाउंस आपका ड्यू है वो सब आपको मिल जाएगा। और नोट में देखिए क्या लिखा है, where the intended effect of such termination has to be immediate, it should be mentioned that one month's time related continuity allowance plus dearness allowance as admissible is being remitted to the sevak. वही उसी की चर्चा हो रही थी। देखिए मनी ऑर्डर के थ्रू यहाँ पर दिया जाएगा, यहाँ आप पढ़ सकते हैं, जो वन मंथ का टीआरसीए है उसको मनी ऑर्डर के थ्रू आपको दिया जाएगा। उसके लिए आपको क्लेम करना होगा, ऐसे ही नहीं दिया जाएगा। जब आप क्लेम करेंगे तो मनी ऑर्डर के थ्रू आपको जो सेम बेसिक टीआरसीए का रेट मिल रहा था वही सेम रेट आपको मनी ऑर्डर के थ्रू मिल जाएगा। किसी भी वक्त तीन साल के अंदर, जिनका भी तीन साल नहीं हुआ है ध्यान में रखिएगा, किसी भी वक्त आपको वहाँ से हटाया जा सकता है। और जब ये ऐसा होगा, देखिए नोट नंबर टू में देखिए, when engagement of GDS is terminated under this rule, मतलब अंडर रूल एट के हिसाब से अगर किसी GDS को हटाया जाता है तो वो किसी भी GDS ग्रेचुइटी या फिर सेवरेंस अमाउंट के हकदार नहीं होंगे। क्योंकि आपको पता है कि GDS ग्रेचुइटी जब जब तक मिनिमम टेन ईयर सर्विस होती नहीं है, तब तक सेवरेंस अमाउंट और ग्रेचुइटी नहीं दी जाती है तो उसके हकदार वो नहीं होंगे। तो रूल नंबर एट के बारे में आपको आज पता चला होगा टर्मिनेशन ऑफ़ एंगेजमेंट। सिंपल सा कहने का मतलब ये है कि तीन साल अगर किसी भी GDS का नहीं हुआ है तो वो किसी भी वक्त हटाए जा सकते हैं, किसी भी वक्त रिमूव किए जा सकते हैं डिपार्टमेंट के द्वारा। तो यही था rule number eight, GDS conduct and engagement rule का रूल नंबर एट था ये, टर्मिनेशन ऑफ़ एंगेजमेंट। आज के वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नए अपडेट के साथ।